नमस्ते। कल शाम के पाँच बजे से आज शाम के पाँच बजे तक गुजरात में कोविड 2019 के कुल तीन सौ सैंतालीस जितने पॉजिटिव केसेस आए हैं। इसमें से ये भी पत, पता चला है कि इस 24 घंटे दरमियान छः ऐसे लोग हैं कि जिनका दुखद अवसान हुआ है, जिनको प्राथमिक मृत्यु का कारण हम कह सकते हैं कि कोविड 2019 ही था। चौदह ऐसे लोगों की भी दुखद उनकी मृत्यु हुई है कि जिनको पहले से अन्य गंभीर बीमारी थी और साथ में उनको कोविड का भी संक्रमण हुआ है और उसकी वजह से उनका दुखद अवसान हुआ है। आज जितने 235 जितने लोगों का डिस्चार्ज, यानी कि इन्होंने चिकित्सा ली है, इनकी पूरी इलाज होके फिर बिल्कुल ठीक होके ये लोग वापस घर गए हैं। इसी तरह से आज एक और पॉजिटिव चीज़ ये है कि कुल जो डिस्चार्ज हुए हैं उसका अंक अगर देखा जाए 2780 लोग हैं कि जो बिल्कुल अभी तक कुल डिस्चार्ज होके वापस घर गए हैं। आज के दिन पर जो एक्टिव पेशेंट्स हैं उनमें से चार पाँच हज़ार दो सौ अठारह लोग स्टेबल हैं, यानी कि सामान्य जो हवा है उस पर हैं, रूम एयर पर हैं या फिर सिंपल ऑक्सीजन पर हैं। इकतीस लोग ऐसे हैं कि थोड़े गंभीर हैं, यानी कि वेंटिलेटरी केयर पर हैं। और जो अभी तक के टेस्ट्स किए हैं एक लाख सोलह हज़ार चार सौ इकहत्तर, इसमें से पिछले पाँच बजे तक, आज के पाँच बजे तक के चौबीस घंटे में दो हज़ार नौ सौ अठहत्तर टेस्ट्स हमने किए हैं। आज एक खास बात ये भी कहनी है कि गुजरात सरकार ने हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री विजय रूपानी साहब और वैसे ही हमारे माननीय डेप्यूटी सीएम साहब नितिन पटेल साहब के नेतृत्व में खास आयुष की जो दवाई है उसको एयरलिफ्ट करने का भी एक खास प्रबंध किया है, क्योंकि हमारे पास स्टॉक और भी यहाँ लोकली बन रहा है, पर इमीडिएटली तुरंत अगर हमें और भी स्टॉक हमें उसकी ज़रूरत थी, इसीलिए सरकार ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय लिया कि हमारी जो I M P C L pharmacy जो है उत्तराखंड में रामनगर में, वहाँ से देहरादून से हवाई जहाज़ में ये पूरे आज आयुष की जो दवाइयाँ हैं वहाँ से एयरलिफ्ट की गई थी। आज दोपहर डेढ़ बजे के करीब अहमदाबाद पहुँच भी गई हैं। अब इन सब का पैकिंग करके हम अलग-अलग विस्तारों में और ख़ास करके जो हमारा अहमदाबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का एरिया है कि जिससे जो अभी हॉटस्पॉट की तरह उसमें इसकी जो प्रमाण बाकी जिलों और बाकी शहरों के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा है, वहाँ पर इसका बहुत ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूशन का एक काम, वितरण का काम हम लोग शुरू कर रहे हैं। इसमें खास करके दो हज़ार चार सौ नब्बे किलोग्राम समशम की वटी, ये भी एक आयुर्वेद की दवा है जिससे कि हमारी रोग प्रतिकारक क्षमता बढ़ती है। वैसे ही चौदह सौ चालीस किलोग्राम दशमूल कवाथ, इससे भी सात दिन तक ये कवाथ दिए जाने से इससे भी काफ़ी असर पड़ता है और ये इसे खास ट्रीटमेंट के लिए भी अब आयुष मंत्रालय के साथ हम लोगों ने जो प्रोटोकॉल्स बनाए हैं, कोविड पॉजिटिव लोगों के ट्रीटमेंट में भी दिया जाता है। और वैसे ही आयुष 64 नाम का एक कैप्सूल है जो भी जिसे भी हम ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो ये भी एक आज सरकार ने खास इस पर एक ये एक पहल किया है कि वहाँ से हमने एयरलिफ्ट किया है और इसका वितरण किया जाएगा। आज खास एक ग्राफ भी बताना चाहते हैं कि हमारे यहाँ कल तक जितने लोग डिस्चार्ज हुए हैं, जितने हमारे पॉजिटिव केसेस हैं और डेथ्स हुए हैं, उसमें बहुत एक अच्छी विगत आप इस ग्राफ में देख सकते हैं कि कल शाम तक चार सौ चौपन जितने लोग डिस्चार्ज हो गए थे। अब उस नंबर में आज और भी बढ़ावा हुआ है। वैसे ही तीन सौ अट्ठानवे लोग कल के दिन पॉजिटिव थे और 21 लोग कल के दिन ऐसे थे कि जिनका दुखद अवसान हुआ था। आज ये नंबर घट के कम हुआ है 20 पर और जो डिस्चार्ज हुए हैं वो नंबर भी आज जैसे कहा 235 है और जो पॉजिटिव केसेस है वो भी घट के 347 तीन सौ सैंतालीस जितना हुआ है। इसके अलावा सबसे अनुरोध करेंगे कि इस लड़ाई में, कोविड के साथ जो लड़ाई है, इसमें जीतने के लिए हम हर एक व्यक्ति को अपनी रोग प्रतिकारक शक्ति या रोग प्रतिकारक क्षमता बढ़ानी है, इसमें बढ़ोतरी करनी है। इसके लिए अनेक अनेक उपाय आयुष मंत्रालय की तरफ से दिए गए हैं। जैसे हमारे यहाँ जो कोविड हॉस्पिटल है 1200 बेड की अहमदाबाद में, उसमें भी जो कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स हैं उनके लिए भी और हम सब के लिए जिन्हें रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ाना है उन सब के लिए एक हर्बल टी का भी एक हम आज आप सबसे शेयर करेंगे। सिंपल चीज़ें हैं जो घर में हम हमारे रसोई में भी मिल जाते हैं, जैसे तज एक ग्राम, काली मिर्ची जो है काली मरी तीन नंग, सूंठ अदरक सूखा हुआ एक ग्राम, मुनक्का द्राक्ष दस और फिर तुलसी पुदीना के जो पान हैं बीस जितने पान, और 200 ml पानी में इसे पूरा उबाल के फिर उसको उसके अंदर पाँच ग्राम जैगरी यानी कि गुड़ और आधी चमची नींबू अगर इसमें डाला जाता है और इसको 100 ml तक उबाला जाए ताकि आधा जितना इसका प्रमाण घट जाए। ये हर्बल टी से भी हमारी रोग प्रतिकारक शक्ति बहुत बढ़ती है। और इसी तरह से गोल्डन मिल्क यानी कि गर्म दूध में हल्दर और गाय का दूध हो तो और भी अच्छा, उसमें अर्धी चम्मच हल्दी डाल के अगर इसे उबाला जाए और दिन में दो बार पिया जाए तो इससे भी हमारी रोग प्रतिकारक शक्ति काफ़ी बढ़ती है। और सबसे अनुरोध करेंगे कि अपने फ़ोन में आरोग्य सेतु ऐप को भी आप डाउनलोड करें। आज एक और चीज़ खास कहना चाहेंगे कि विदेश से काफ़ी लोग भारत सरकार के खास पहल से हमारे यहाँ आज रात डेढ़ बजे फिलीपींस मनीला से दो सौ तैंतालीस तैंतालीस टू फोर्टी थ्री जितने लोग आएंगे और वैसे ही कल सवेरे साढ़े पाँच बजे अमेरिका से एक सौ इक्यावन जितने लोग वापस आएंगे। इन सब के रहने की व्यवस्था पे एंड यूज़ यानी कि उनको पेमेंट करने की उनको एक चॉइस दी गई है और उसमें से जो वो पसंद करेंगे उस जगह पर उनको रोकने के लिए इसकी जो राशि होगी उन्हें पे करना होगा। इसका प्रावधान भी सरकार ने किया है अलग-अलग खेड़ा, मेहसाणा जैसे ज़िलों में, और वहाँ क्वारंटीन पीरियड का जो समय है पूरा करके उसके बाद वो अपने घर जा पाएंगे। तो ये भी एक खास व्यवस्था सरकार ने एक संकलन करके दिया है उन लोगों के लिए। नमस्कार।